ओम श्री गनी शैनम दोस्तो शमधान ही शमधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 अगस्त शैनिवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सनीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज विध्यार्तियों को इंटर्व्यू वेक केरियर सम्मंदित परिक्षाओं में सफलता मिलने की पूरी संभावना है इसलिए अपनी पढ़ाई के प्रती एकाग रचित रहें आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिक्तर काम आज समय पर पूरे होते जहेंगे साथी साथ दोस्तो किसी धार्मिक प्रवर्ति के व्यक्ति से आज आपकी मुलाकात आपकी विचारधारा में शकार अत्मक परिवर्तन लाएगी तथा जीवन से जुड़े प्रते कार को करने का बहतरी नजरिया आज आपको प्राप्त होगा आर्थिक इस्तिती भी आज आपकी काफी अच्छी रहेगी रिष्टेदारों के साथ मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम बनेंगे और संबंदों में नजदी की आएंगी पिछले कुछ समय से जिन कार के प्रती आप मेहनत कर रहे थे आज उसके सुब परिणाम उमीद से जादा आपको प्राप्त होंगे धार में कार के प्रती आज आपका रुजहान बढ़ेगा पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आ रही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में हैं इसका सम्मान करें किसी सुब समाचार के मिलने से घर परिवार में आज खुसी का माहूल रहेगा आपकी मेहनत वे परिश्रम से कोई महत्पपून कर रहे आज संपन होगा आपकी योगता और छमता पर परिवार के सदस से गर्व महसूस करेंगे किसी विश्वेशनिये व्यक्ति की शलाम और शयोग आपकी खोई हुई प्रितिश्ठा को दुबारा हासिल करवाएगा जिससे आपके आत्म विश्वास में वरद्दी होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन भी आज संपन होगा दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अ पात आज फिजूल घुमने फिरने में अपना समय वयर्थ ना करें अपनी शाररिक उर्जा को बना कर रखें आलसवे मनोरंजन में समय वैतित करने की वज़े से बंते कामों में रुकावट आ सकती हैं अपने महत्वपूर्ण दस्तावेज समाल कर रखें कोई इनका गलत इ पहुँच सकती है संतान की गत्य विदियों पर पैनी नजर रखें बच्चों की समस्याओं को सांती पूर्वक सुल्जाएं उन्हें डाटने वे गुस्सा करने से उनके अंदर हिंत की भावना उपज सकती है कालपनिक बातों पर अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश संभावना लग रही है साती सात आज अधिकतर समय घर से बाहर व्यतित करना पड़ सकता है परंतु सफलता प्राप्त करने के लिए मर्यादाओं का ध्यान रखना आपके लिए आवशक है कोई भी अनुचित कार रहें और आपका करोध पूर्ण वहवार आपकी योजनाओं को डग मगा सकता है शाफदान रहें दोस्तों दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्रकार के महत्वपूर्ण खर्चे सामने आ सकते हैं साथी साथ किसी निकट संबंदी से भी मतवेद होनी की आज पूर प्रेम संबंदों के लिए आज का दिन बहुती आपके अनुकूल हैं परिवारिक गति विदियो में आपका शयोग और समर्पन वातावरण को और भी अधिक खुस नुमा बनाएगा तथा आप से संबंदों में और अधिक नजदी कियाएंगी पति-पतिनी के संबंदों मे मधूरता रहेगी किसी भी महत्वपूर्ण कारे में अपने जीवन साती की आपसला हवस्च चले आज का दिन आपके प्रेम संबंदों को मजबूत बनाने के लिए एक बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवशाय केरियर क आपके पक्ष में हैं कुछ अच्छे कारे आपके सफल होंगे तथा तरक्की के उचित अवसर आपको प्राप्त होंगे नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कारे को बहुत अधिक ध्यान पूरुवक करें कोई गलती होने की भी आज संभाव ना है दोस्तों देनिक आय में व्रत होगी आयात नियात संबंदित कारों में अधिक ध्यान केंदरित करें कोई बड़ा अनुबंद मिलने की आज संभाव ना है नोकरी पेशा व्यक्तियों को अपना टारगेट पूरा करने से तरक्की मिल सकती है आज कुछ नए अनुबंद मिलने की संभाव ना है कोई भी डी प्योग करें दोस्तों वेवसाई गतिविदियां आज सुचारू रूप से चलती रहेंगी परंतु नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने कारों के पिर्ती थोड़ा साथान रहने की वियावा सकता है अन्यता अधिकारी वर्ग की नाराजगी का भी आपको शिकार होना पड़ सकता है वेवसाई के विचार संबंदित रूप रेका पर किसी भी कारे को आज इस्थगित करें आर्थिक सादनों में आज व्रद्धी होगी परंतु किसी भी प्रकार के अनुचित कारे को करने से आपको बचना होगा दोस्तों प्रॉपर्टी से संबंदित कारों मे पेपर वर्क पर आप अधिक ध्यान दें जरासी साबधानी आपको किसी बहुत बड़ी मुसीबत से बचा सकती है नोकरी पेशा वेक्तियों से बहुस्वे अधिकारी वर्ग आज प्रसन रहेंगे प्रमोशन मिलने के भी आज योग बन रहे हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज गिरने से या वाहन आदी से चोट लगनी की संभावना बन सकती है इसलिए आज आप अत्यादिक साफधानी बरते हैं वैसे आज आपका स्वास्त बहुत यच्छा रहेगा साथ-षाथ अपने स्वास्त को और भी परवत्र होने के बाद अपनी लंबाई के बराबर काले रंग का धागा नाप ले या दोस्तों फिर आप एक पत्ता बरगद का तोड़े या दोस्तों उसे आप स्वच्छ जल से या फिर गंगाजल से दो कर पहुंच ले अब इस पत्ते पर अपनी कामना रूपी नापा और गला धागा इस पत्ते पर आप लपेड दें जोस्तों इसके बाद आप इस पत्ते को भगवान शनीदेव का इसमनान करते हुएं बहते हुँ जल में प्राहित कर दें और साथ यसाथ अपनी मनों कामनाए मांगे या दोस्तों ऐसा करने से आपके जीवन की सभी प्रकार की बाद हाएं दूर होंगी और आपका भागें चमकने लगेगा या दोस्तो आप इस उपाय को अवश्य करें आपको अवश्य ही विशेस लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शनीदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो शच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस शनी देव वश्य लिखें और वीडियो को लाइक तरना ना भूलें धन्यवाद